Hello guys, welcome back to our channel. Guys देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट वेट कर रहे हैं कि K V S P R T का सर हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। बहुत सारे यूट्यूबर कल बता रहे थे कि कल शाम तक हमारा रिजल्ट आने की संभावना है, बट कल भी आप लोगों को K V S P R T ने रिजल्ट जारी नहीं किया है। मैं इस पे इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि K V S P R T का रिजल्ट आपका एकदम ऑथेंटिक कब रिलीज करेगा डिपार्टमेंट, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिले कर रहा है, क्योंकि आप लोगों को थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड भी होना पड़ रहा है। और K V S P R T के आप लोगों को पता है कि interview की डेट है वो फाइनल कर दी गई है, वो डेट कौन सी रहने वाली है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जो कैंडिडेट गाइस हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। तो देखिए, इसकी ऑफिशियल वेब पेज पर आपको लेके जाना चाहूँगा। देखिए गाइस, ये है इसका ऑफिशियल वेब पेज, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन। जैसे ही मैं स्क्रॉल करूँगा नीचे की ओर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डिटेल वाले सेक्शन में जो अचीवमेंट न्यूज़ निकल के आती है इनकी तरफ से, यहाँ पर आप लोगों को बताया जा रहा है कि किसी भी प्रकार की कोई भी K V S P R T की तरफ से अपडेट नहीं दी गई है। हालांकि आप लोगों का रिजल्ट इसी मंथ में आपका रिलीज करने की पूरी की पूरी योजना बना ली थी, बट मैं आपको बताऊंगा कि ये रिजल्ट आप कब जारी कर सकते हैं, क्योंकि इनका पूरा का पूरा आ, मूड हो रहा है इलेक्शन के कारण। क्योंकि आप लोगों को पता है कि इलेक्शन 2024 में लोकसभा के हैं और बहुत सारे विधानसभा के भी हैं, और यहाँ पर आप लोगों को इलेक्शन के टाइम पे ही आप लोगों की प्रक्रिया पूरी कंप्लीट की जाएगी, बट आपका जो रिजल्ट है वो थोड़ा सा जल्दी जारी कर दिया जाएगा। और मैं आपको बता देता हूँ, जो इसका जो आप लोग वेट कर रहे हैं कि सर हमारा पीआरटी का हमारा interview का शेड्यूल बता दो कि कब तक है। देखिए, आपका जो interview का जो शेड्यूल रहने वाला है ना गाइस, वो आपका यहाँ पर शेड्यूल कर दिया है सात अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक आप लोगों का यहाँ पर पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट होगा गाइस। आपका interview जो होगा पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट होगा, ठीक है, और सात तारीख तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पर। ये न्यूज़ निकल के आ रही थी डिपार्टमेंट की तरफ से, बट अभी तक कोई ऑफिशियल नहीं है, तो आप लोग भी इस पे ट्रस्ट तो नहीं कर सकते हो, बट थोड़ी सी ओरिजिनल दिखा सकते हो इस वीडियो, क्योंकि एक K V S P R T के सर हैं हमारे, उनसे बात हुई थी तो वो वो ये बता रहे थे कि सात तारीख तक आप लोगों का, सात अक्टूबर तक आप लोगों का रिजल्ट जारी कर देगा। और वो भी कब किया जाएगा, जब केंद्र सरकार रोजगार मेला वो स्कीम चलाएगी, उसके द्वारा आप लोगों का रिजल्ट जारी करके बता दिया जाएगा कि केंद्र सरकार ने कितने स्टूडेंट को नौकरी प्रावधान दी है। और पंद्रह अक्टूबर से आप लोगों के रिजल्ट interview तो जाहिर सी बात है कि चालू हो जाएंगे। और मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आप लोगों को, अगर आप लोग interview की तैयारी करना चाहते हो ना गाइस, तो अभी से आप लग जाओ, क्योंकि आप लोगों के पास अभी इतना समय नहीं है कि आप क्लासेस ज्वाइन करोगे फिर उसके बाद करोगे। जितने भी यूट्यूब पे वीडियो पड़ी हुई हैं किसी न किसी टीचर की, आप उसकी एकदम जो ओरिजिनल है उनकी वीडियो जाके देख सकते हो, क्योंकि interview का आप लोगों का तीस नंबर का वेटेज रहने वाला है गाइस।
ठीक है, अब मैं आपको cut off बता देता हूँ 2023 की cut off क्या रहने वाली है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हमारे वीडियो के माध्यम से cut off बार बार पूछ रहे थे। देखिए गाइस, cut off की बात करें ना, देखिए Expected cut off रहेगी और आप इसको थोड़ा सा ट्रस्ट कर सकते हो, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मेरा एक्सपीरियंस किस तरीके से रहा था पिछली बार और interview में मैं किस तरीके से बाहर हो गया था। बट थोड़ा सा ट्रस्ट करोगे तो आप इस बार बाहर नहीं होगा। अगर ये आप you are category से बिलोंग कर रहे हो ना गाइस, पहले तो आप मुझे अपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से नंबर बता देना कि सर हमारे इतने नंबर बन रहे हैं, क्या हमारा सिलेक्शन हो सकता है कि हम interview की प्रिपरेशन अभी से करें कि नहीं करें, हमें एकदम सही से बता दो, तो मैं आपको अपने वीडियो या कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता दूंगा। जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस प्लीज़ टेलीग्राम जाके ज्वाइन कर लो, क्योंकि उस पर हमारे टेलीग्राम पे भी बहुत सारे टीचर जुड़े हुए हैं kvs के, ठीक है। तो you are category के अगर गाइस आपके 115 बन रहे हैं ना, तो आप जाके 115 से भी डाउन है, थोड़ा सा एक दो नंबर है, तो आप अपने interview की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप ओबीसी से बिलोंग कर रहे हो, ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो, तो अगर आपके 105 से 110 तक बन रहे हैं ना, तो गाइस आप लोग इसके सेक्शन के बीच में अपनी तैयारी कर सकते हो। अगर आप एससी कैटेगरी के बिलोंग कर रहे हो तो आपके अगर 100 भी बन रहे हैं, ठीक है, अगर 99 भी बन रहे हैं, तो आप जाके kvs का interview की तैयारी कर सकते हो, क्योंकि आप लोगों को पता है बीएड डिपार्टमेंट साफ साफ बाहर कर दी गई है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एसटी, एसटी कैटेगरी के अगर आपके 95 भी बन रहे हैं ना, तो गाइस जाके तैयारी कर सकते हो, क्योंकि ये आपका स्कोर है। आप लोगों को 3 गुना बुलाया जाएगा, आप लोगों का जो interview होगा वो 3 गुना बुलाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि एक सीट के पीछे 3 कैंडिडेट और होंगे और आपको अपना चॉइस करना है किस तरीके से आपको फाइट करनी है interview के लिए, क्योंकि आप लोग यहाँ पर तो सिलेक्ट हो जाओगे, बट interview में जिस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, अब देखिए क्वेश्चन भी मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जा सकते हैं आप लोगों के। क्वेश्चन पहला तो आपका यही बनेगा कि आप हमें अपने बारे में बताइए। पहला क्वेश्चन तो ये नॉर्मल है कि हर डिपार्टमेंट आपसे ये पूछेगा, तो आप लोग ये बता देना, ठीक है। Then उसके पास ये पूछेगा कि आपको कोई टीचिंग एक्सपीरियंस है, अगर आपने कोई टीचिंग एक्सपीरियंस करा हो तो हमें उसकी डिटेल दे दो, अगर नहीं करा हो तो हमें वैसा बता दो, ठीक है। अगर आप झूठ कहोगे तो वहाँ पर पकड़े जाओगे, क्योंकि साइकोलॉजिस्ट भी बैठे रहते हैं, तो आप लोगों का माइंड वो पढ़ लेंगे, ठीक है। और आप यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस दिखाना, अगर झूठ भी बोल रहे हो ना उसमें भी कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो गाइस आपकी एक सीट रद्द हो कर दी जाएगी, वहाँ पर साफ मना कर दिया जाएगा। तो ये 2023 की cut off रहने वाली है। अगर आप और भी कुछ पूछना चाहते हो तो हमारे कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हो। 3 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, इसके मतलब कि एक सीट पे 3 जने की फाइट होगी। और जो रिजल्ट है आप लोगों का वो 7 तारीख से पहले पहले 7 अक्टूबर से पहले पहले डिपार्टमेंट जारी करेगा। हालाँकि आप लोगों को पता है कल कितना यूट्यूबरों ने पता नहीं किस किस तरीके की वीडियो बनाई कि सर हमारा कल आज शाम तक साढ़े सात बजे तक रिजल्ट आ जाएगा, शाम को आ जाएगा, सुबह आ जाएगा। मैं यही देख देख के परेशान हो गया, बच्चे कितने परेशान होते हैं, कितने फ्रस्ट्रेटेड होते हैं और ये यूट्यूबर समझते नहीं है, ठीक है। तो आप इस पर थोड़ा सा ट्रस्ट कर सकते हो, सात अक्टूबर से पहले आपको रिजल्ट आप लोगों का हाथ में दे देंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि पंद्रह अक्टूबर से आप लोगों के एग्जाम interview है, तो आप लोगों को पहले एडमिट कार्ड वेन्यू दी जाएगी उसमें। तो इस तरीके से आप लोगों का पूरा का पूरा शेड्यूल रहेगा, उसमें आप लोग देख सकते हैं। और मैं आपको एक नोटिस बता देता हूँ जो जारी की गई है। देखिए गाइस, ये हमारी नोटिस है एंड सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से जो एनसीटी जो हमारे साथ खेल रही थी, उन्होंने साफ मना कर दिया। पटना राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद यानी कि एनसीटीई ने सभी राज्यों को पत्र लिखकर प्राथमिक विद्यालय के लिए जारी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने को कहा है। मतलब कि ये अब जितने भी सुप्रीम कोर्ट है, मतलब सुप्रीम कोर्ट एक ही है, जितने भी हमारे शिक्षक हैं और विद्यालय हैं प्राथमिक शिक्षा एक से पाँचवीं तक, सारे सुप्रीम कोर्ट के आदेश को मानने के लिए कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बीएड किए हुए विद्यार्थी अभ्यर्थी लेवल एक से पाँच तक के शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में हिस्सा लेने के योग्य नहीं हैं। मतलब कि इनमें साफ-साफ ये कह दिया है, जिन स्टूडेंट ने भी बीएड कर रखी है तो वो इसमें एक से पाँचवीं तक शिक्षा प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लेंगे। अब एनसीटी वालों ने यहाँ पर क्या कहा है, एनसीटी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया है कि लेवल एक से पाँच तक मैं सिर्फ बीटीसी मैं मतलब बेसिक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, ठीक है, बेसिक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट धारक या डीएलएड किए अभ्यर्थी, डीएलएड किए हुए अभ्यर्थी ही शिक्षक बनने के पात्र हो गए। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को सभी राज्य व शिक्षा विभागों में मानने को कहा है। तो मतलब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनसीटी ही बार बार बीएड के पीछे लगी हुई थी कि पहले तो आप लोगों ने फॉर्म भरवा लिया बीएड का, देन फिर उसके बाद उन बच्चों को निराश किया जा रहा है और सारा का सारा फंड आप लोगों के पास पहले से ही सबमिट हो चुका है, जो स्टूडेंट ने आप लोगों को फी भरी थी, ठीक है। तो डिपार्टमेंट आप लोगों को भी पता है किस तरीके से खेलता है, क्योंकि ये भारत है, भारत की थोड़ी रणनीति अलग होती है शिक्षा विभागों में। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा एनसीटी वालों ने बीएड वालों को निराश किया है। अब ये निराश किया है तो हालांकि सबके लिए हुआ है ये, अब कभी भी कोई भी वैकेंसी आएगी तो इसमें बीएड वाले एलिजिबल नहीं रहेंगे, साफ साफ मना करा है सुप्रीम कोर्ट ने। अब देखिए यहाँ पर एक और वैकेंसी निकल के आई है, अगर आप कैंडिडेट नए हो तो आप उस वैकेंसी को भी फॉर्म भर सकते हो, आप लोगों के लिए सुपर मौका है, जो कि प्रिंसिपल की तरफ से निकल के आया है। किसके तरफ से guys? K V S P R T का जो पीआरटी तो नहीं है, kvs प्रिंसिपल के लिए है और इसमें आपको एलिजिबल देखना पड़ेगा। तो गाइस ये थी इन्फॉर्मेशन, आई होप थोड़ी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए thank for watching.